रेडी, स्पेड सो सब्द प्रति मिनट, स्टार्ट दुनिया के सबसे अधिक सामाजिक विसमता वाले देशों में भारत का इस्थान परमुख है विराम संयुक राष्ट के अनुसार दुनिया में 26 करोड से अधिक लोग विभिन कारणों से सामाजिक विसमताओं के सिकार है विराम इसके पीछे जाती है भेदबाव चुआ चूत और उचनीच की भावना परमुख है विराम भारत में जनमगत जाती के आधार पर भेदबाव की प्रथा पुरानी है विराम उससे आज भी भारतिय समाज मुक्त नहीं हो पाया है विराम जाती है भेदबाव उचनीच और चुआ चूत को खतम करने के लिए सताबदियों से सामाजिक आंदोलन और जागरन के कार्रे भी किये जाते रहे हैं लेकिन विसमताओं की जड़े इतनी गहरी हैं की तमाम कोशिसों के बावजूद आज भी भारतिय समाज इस कलंग से मुक्त नहीं हो पाया है विराम पैरा सामाजिक विसमता को दूर करने के लिए पत्रकारिता के जरिये भी अनेक ठोस प्रियास किये जाते रहे हैं विराम उद्दंड मार्तंड से लेकर प्रताप सरस्वती कवी वचन सुधा आर्ले मित्र सार्व देशिक परोपकारी दिल्ली प्रेश से प्रिकासित मुक्ता सरीता जैसी अनेक हिंदी पत्र पत्रिकाओं ने सामाजिक विसमता के खिलाप लंबी लडाईयां लड़ी विराम ग्रा पत्र पत्रिकाओं में भी सामाजिक विसमता के खिलाप लगातार जागरुपता अभियान चलाए जाते रहे हैं विराम केंद्र और राज्य सरकारों की और से सामाजिक विसमता को दूर करने के लिए किये गए प्रियास भी महत रखते हैं विराम कानून में सामाजिक विसमता के खिलाफ अनेक प्रावधान किये गए हैं जिनमें जाती वर्ग, संप्रदाय या धर्म के नाम पर किसी प्रकार का भेदवाव करना अपराद के दाइरे में रखा गया है विराम अनेक स्वेम सेवी संगठन भी इसके खिलाफ काम करते रहे हैं लेकिन इनका कोई खास असर दिखाई नहीं पड़ता है विराम पैरा समाज में जाती है भेदवाव के कारन आज भी भाईचारे की वह भावना नहीं पनप पाई है जिसकी बातें मंचों से बहुत जोर सोर से की जाती रही है विराम आज भी भारत के गामों में दलितों और पिछडी जातीयों के साथ कथित उच्च जातीयों के लोग मानविये वहार नहीं करते विराम समाज के आर्थिक रूप से संपन जातियों के लोगों द्वारा खोदी गई विसमता की खाई अभी देखने में तो कम होती जान पड़ती है लेकिन सच्चाई कुछ और है विराम समाज के दवंग लोगों को कानून की कोई परवहा ने होने के कारण पीडित द्वारा पुलिस में की गई सिकायत पर कारवाई भी दबंगों के मन मुताबिक होती रही है विराम आजाली के बाद हजारों ऐसी गटनाए इसकी गवाहा है जब पुलिस ने पीडित की मदद के बजाए दबंग की मदद की विराम सैक्रों मामलों में पीडित दलित को शिकायत करने पर पुलीशिया जुल्म का शिकार होना पड़ा विराम ऐसे अनेक उधारन है जब पुलिस में शिकायत के बाद दबंगो ने पीडितों के परिवार को ही मोत के घाट उतार दिया और पुलिस ने उसे आटन हत्या बता कर मामले को रफा रफा कर दिया विराम पैरा कुछ लाज्यों में तो जाती विविस्था के मताबिक पुलिस लाइनों और ठानों में उच्छ कही जाने वाली जातियों पिछडों दलितों और महा दलितों के लिए अलग-अलग बोजन की विविस्था समाचार पत्रों की सुर्खियों में रही है विराम बिहार में अनेक वर्सों तक लाल सेना रनवीर सेना और अन्य जातिय सेनाओं के दबंग जाती के आधार पर हीनसक वारदात करते रहे हैं और वहां की ततकालीन सरकार मूक दरसक बनी रही विराम इसलिए कि इससे उसका वोट बैंक खिसकने का डर था विराम उन्य सो सत्यानमे में रनवीर सेना और लाल सेना द्वारा की गई जातीय हीनसा की जाच के लिए गठित अमीर दास आयों को नितिस सरकार ने भंग कर दिया यह भी वोट बैंक की ही राजनीती का एक हिस्सा था विराम तब से लेकर अब तक इस्थानिये और राश्टिये अकबारों और पत्रिकाओं में इस जातिये विसमता के खिलार आवाज बुलंद की गई लेकिन सरकार पर इसका कोई विसेस असर नहीं हुआ विराम पैरा जा पाती विविस्था के कारण ही भारत की 90 प्रितिसर सामाजी विसमताएं समस्याएं और वी संगतियां पैदा हुई हैं विराम इस सच्चाई को केंद्र और राज्यसरकारे जानती हैं विराम इसके बावजूद जाती पाती को जिन्दा रखने के लिए नोक्रियों और लोकसबा राज्यसबा और विधानसबाओं में जाती का विवरन भरना अनिवार्रे बनाया गया है विराम जब तक जनमगत उचनीच और भेदबाव की दिवारें कायम रहेंगी तब तक विसमता की बेल को खाद पानी मिलता रहेगा और समाज में बड़े इस्तर पर सदगुन मानविय मुल्य सामाजिक मुल्यों और पारिवारिक मुल्यों की स्थापना नहीं हो सकती है विराम पैरा विसमता के कारण समाज का कमजोर तब का राजनेताओं और समाज सेवकों की दोहरी नीती का भी सिकार होता रहा है विराम मसलन पिछली नितिस सरकार ने अपना वोट बैंक मजबूत करने के लिए बिहार में सामाजिक रूप से पिछडे दलित और महादलित में विभाजित किया विराम इस विभाजन से ये दोनों वर्ग समाज के अन्य वर्गों से अलग थलग पड़ गए विराम इन दोनों जातियों को पहले से कहीं अधिक उत्पीडन और अन्य विकट समस्याओं का सामना करना पड़ा विराम रहे चाहे जगनात मिस्र की सरकार रही हो लालू या राबडी की सरकार या नितिस की सरकार रही हो अभी तक जितने भी बिहार में दलित हत्याकांड हुए हैं उनमें से एक दो को छोड़कर अन्य सभी के अपरादियों को सजा नहीं दिलाई जा सकी है विराम लगबग सभी मामलों में जजने सरकारी पक्च के धुल्मुल रवईय के कारण सक का लाब देकर अपरादियों को बाइज़त बरी कर दिया विराम पैरा सवाल है कि सामाजी विसंता का दंस केवल दलित और पिछडी जातियां क्यों जेलती हैं अन्य जातियां इसका सिकार क्यों नहीं होती इस सवाल का जवाब सर्वोचनियले की वह टिपनी हैं जो उसने हर्याना के मिर्च पुर कांड के मामले में दिया था सर्वोचनियले ने कहा था इन लोगों यानि दलित जन का कसूर मात्र यह है कि ये गरीब और दलित हैं विराम बाबा सहाब भीमराव अंबेड कर ने कभी कहा था सिक्षित बनो संगर्ष करो और आगे बढ़ो विराम लेकिन सवाल यह है कि सिक्षित दलित पुरुष या महिलाओं का उत्पिडन नहीं हो रहा है क्या केवल सिक्षित बनने या संगर्ष करने से बात बंती नहीं दीप भी में रही है विराम पैरा भारत का सामाजिक धाचाही विसंता का कारण है विराम जनम के आधार पर ही यहां मान लिया जाता है कि उची जाती का व्यक्ति अच्छा है और नीची जाती का व्यक्ति उपेक्षनिये हैं विराम इस जनमगत जाती विवस्ता को खतम करने के लिए जितने भी आंदोलन चलाए गए उन्हें सफलता तो मिली लेकिन हमेशा के लिए इस बुराई को खतम नहीं किया जा सका है